Hi everyone, welcome back to my channel runclasses4u में। जैसा कि आप लोग थंबनेल में देख पा रहे हो कि Board exam 2023 में अगर आज से आप पढ़कर भी बोर्ड 2023 में 90% marks से ऊपर ला सकते हो। बस आपको वीडियो अंत तक देखना है, सारी जानकारी मैं आपको प्रोवाइड करा रहा हूँ। ये मेरा लास्ट का वीडियो है, ठीक है ना, क्योंकि मैंने भी बोर्ड एग्ज़ाम में 90 से एबव यानी 96 marks तक पाए हैं। तो आपको भी कैसे लाने वो सारी स्ट्रेटजी मैं आपको बताने वाला हूँ। तो ना आए तो मेरा नाम भी आप बदल देना, ठीक है। अभी भी हमारे पास बोर्ड एग्ज़ाम में कितने 2 से 3 महीना है, किसी के पास मात्र 1 से 2 महीना ही बचे हुए हैं, क्योंकि अभी आपकी छुट्टियां भी चल रही हैं सर्दी की। तो आपके पास बेहतरीन और लाजवाब मौका है, इससे बेहतर कुछ नहीं मिल पाएगा, ठीक है ना। क्योंकि आप भी जानते हो हमारे आसपास में 3 प्रकार के स्टूडेंट होते हैं। पहले स्टूडेंट वो होते हैं जिन्होंने कुछ भी नहीं पढ़ा है और ना ही वो क्या करते हैं, पढ़ना चाहते हैं। केवल क्या है, वो पास होना चाहते हैं कि कैसे करके पास हो जाए, मम्मी पापा की डांट ना खानी पड़े, नहीं हमसे कोई खेतों पर ही काम कराया जाएगा। इस बहाने से वो केवल क्या होते हैं, पास होना चाहते हैं और कुछ भी नहीं पढ़ा है। अगर आ, आप आज से भी अगर पढ़ना चाहो तो आप भी 95 के एबव marks ला सकते हो, ठीक है। और दूसरे प्रकार के आपके स्टूडेंट कौन होते हैं, दूसरे प्रकार के होते हैं कुछ कुछ पढ़ा है और अच्छा अंक पाना चाहते हैं, तो उनके लिए भी मैं टोटल आपको बताऊंगा कि कैसे आपको करना है। तीसरे टाइप के स्टूडेंट क्या हो, कैसे होते हैं, सब कुछ पढ़ लिया है, 95% से ऊपर लाना चाहते हैं, उन्होंने सब कुछ पढ़ लिया है लेकिन 95% से ऊपर लाना चाहता है। मैं तो कहता हूँ 90% ना लाओ, उससे आप ऊपर लाने की सोचो, ठीक है ना। क्योंकि आपने सब कुछ प्रॉपर पढ़ लिया है, आपके नोट्स भी तैयार हैं, सब कुछ तैयार हैं, तो बस उनके लिए हम स्ट्रेटजी बताएंगे। सबसे पहले हम तीसरे नंबर के स्टूडेंट के लिए बताने वाले हैं कि वो कैसे अपनी तैयारी को और बूस्टर कर सकते हैं, ठीक है ना। चलिए, तो उनको क्या करना, उनको लगातार रिवीजन करते रहना है, ठीक है। अपना ही रिवीजन जो है बिल्कुल नहीं छोड़नी है, ठीक है। उनका दोस्त अगर आपसे उनसे बोले कि चल यार कितना पढ़ लिया, बहुत पढ़ लिया, ठीक है, चल आज घूमने चलते हैं, ठीक है, ये रील देख ले फेसबुक पर, ये नई रील आई है, इंस्टाग्राम पर ये नई रील आई, इसको देख ले, तो उनकी बातों में नहीं आना है, ठीक है। मैं बताऊंगा क्या क्या करना है, बस आपको लगातार रिवीजन करना है, अपने आप को कंटिन्यू बनाए रखना है और हमेशा खुशी से पढ़ाई करनी है, ठीक है। बिल्कुल भी सैडनेस नहीं आ, नहीं लाना है। बस जितना आपने पढ़ लिया है, जो भी आपने पढ़ा है या जिससे आपने पढ़ा है वो सफिशिएंट है। मैं तीनों कैटेगरी के लिए बताऊंगा क्या क्या आपको करना है, ठीक है। आपको तीसरे नंबर की बता रहा हूँ ना, तो लगातार आपको रिवीजन करना है। दूसरे नंबर पे डिस्ट्रैक्शन अवॉइड, मतलब जितनी भी चीज़ें हैं जो नकारात्मक चीज़ें हैं उनसे आपको बचना है, ठीक है। जो भी डिस्ट्रैक्शन वाली चीज़ें हैं उनको आपको रास्ते से हटा देना है। आपके बगल में क्या है, कुछ है कि आपसे बेहतर कोई नहीं जानता है। तीसरे नंबर की सबसे बड़ा डिस्ट्रैक्शन होता है ठीक है, गर्लफ्रेंड यानी महिला मित्र का। कुछ लोग ये सोचते पढ़ने वाले कि यार हमारी भी होती कोई, ठीक है, तो आपको ऐसा नहीं सोचना, बस आपके पास ज़्यादा टाइम नहीं है, ठीक है। एक बार बोर्ड एग्जाम को फोड़ दो, फिर मन चाहे जो चाहे कर सकते हो, ठीक है। उस टाइम आप फ्री हो जाओगे कुछ समय के लिए, ठीक है। तो ये बिल्कुल आपकी नकारात्मक सोच को बिल्कुल हटा देना है, ठीक है। इसको बिल्कुल दिमाग में लाना ही नहीं है, ना ही आपको इसके बारे में कुछ सोचना है, ठीक है। आगे और उनके लिए क्या करना है, पिछले साल के पेपर मॉडल और सैंपल पेपर तो आपको लगाने ही लगाने हैं। अगर आप चाहते हो कि आपके 100% marks आएँ तो आपको पिछले साल के पेपर और मॉडल पेपर जो भी जारी किए हैं बोर्ड ने और सैंपल पेपर, उनको आपको लगाना ही लगाना है, उनको बिल्कुल भी मिस नहीं करना है। उनको डेली आप कीजिए, डेली लगाइए, ठीक है ना। तो ये करना है अपने थर्ड नंबर वालों को जिसने सब कुछ पढ़ लिया, ठीक है। जितने भी आते हैं आपके मॉडल पेपर, सैंपल पेपर और अनसॉल्व्ड पेपर को भी लगाना है पिछले 10 सालों के प्रीवियस ईयर को। अब बात करते हैं हम लोग दूसरे नंबर की। तो दूसरे नंबर वालों की क्या है, कुछ कुछ पढ़ा है लेकिन अच्छे अंक लाना चाहते हैं, तो क्या करना पड़ेगा उनको, कुछ कुछ पढ़ा है अच्छे अंक लाना चाहते हैं तो आपको अपना daily goal, daily goal fix करना पड़ेगा। डेली गोल का मतलब प्रतिदिन आपको एक चैप्टर समाप्त करना पड़ेगा, आपके पास अब ज़्यादा टाइम नहीं है। और महत्वपूर्ण जो प्रश्न के नोट हैं वो आपको कॉपी में लिखने पड़ेंगे, तभी जो है बोर्ड में एग्जाम में आप 90% marks के आसपास पहुंच जाओगे, ठीक है ना। और आपको पढ़ना है, जो समझ में ना आए टीचर से पूछ सकते हैं क्लास में जाकर, क्योंकि अभी जो है आपकी सर्दियों की छुट्टी पड़ रही है, कुछ कुछ जगह पड़ चुकी है, कुछ जगह पड़ भी गई है, ठीक है। तो आपको डेली गोल बनाने हैं और महत्वपूर्ण चैप्टर्स को फिनिश करना है और आपने नोट्स बना के उनको कॉपी पर नोट डाउन करना चाहते हैं, जिन्होंने क्या क्या कुछ कुछ पढ़ा है और अच्छे अंक पाना चाहते हैं उनके लिए, ठीक है। ये वाले हो गई उनके बाद, ठीक है। और महत्वपूर्ण चैप्टर तो उन्हें छोड़ने नहीं बिल्कुल भी। आगे तीसरे नंबर की कुछ भी नहीं पढ़ा है और ना ही पढ़ना चाहते हैं, ठीक है। वो सिर्फ और सिर्फ क्या होना चाहते हैं, पास होना चाहते हैं, ठीक है। तो पास होना चाहने के लिए उनके पास क्या होना चाहिए, अपने सिलेबस को जाने कि आपके सिलेबस में कौन से हाई परसेंटेज marks वाले चैप्टर हैं, उनको आपको हाई परसेंटेज वाले कौन से आपके चैप्टर हैं उनको पहचाने। कितने दिन में, एक से दो दिन के अंदर अंदर आप छांट लें कि इनसे जो है हमारा ज़्यादा महत्वपूर्ण आएगा और इनसे ज़्यादा प्रश्न बनेंगे। तो सबसे ज़्यादा marks वाले चैप्टर वाले आप लोग रेडी कर लीजिए। रेडी करने के बाद उनको तैयार कर लीजिए, क्योंकि इस बार जो है अपने यूपी बोर्ड एग्जाम में तो 20 बीस एम सी क्यूज आ रहे हैं तो आप पास तो हो ही जाओगे, पास की टेंशन नहीं लेना, ठीक है। अगर आप चाहते हो कि अच्छे परसेंट marks आएँ तो आपको ये सब करना पड़ेगा, ठीक है ना। तो ये हो गया, कुछ नहीं पढ़ा है और ना ही पढ़ना चाहते हैं, केवल पास होना चाहते हैं, तो उनके लिए एक और है, ठीक है। आप हमारे जितने भी वीडियोज हैं उन सभी को देख सकते हो, डेली मैं वीडियो अपलोड करता हूँ, उनको देखकर भी आप तैयारी कर सकते हो, आसानी से पास हो सकते हो, ठीक है। अगर इससे अच्छा नंबर लाना चाहते हो तो आपको जो है बहुत ऊपर लेवल की तैयारी करनी पड़ेगी, अगर अभी आपने कुछ भी नहीं पढ़ा है, ठीक है। इतनी सी बात। आगे नेक्स्ट और क्या करना है आपको, ठीक है, अपने पढ़ाई के महत्वपूर्ण प्रश्न को एक कॉपी में अच्छे से नोट जरूर कर लें। ये बहुत ही इम्पोर्टेंट बात है, ये मैं इसलिए बार बार बोल रहा हूँ कि इसको आप मिस मत कर दिए, क्योंकि एग्ज़ाम टाइम में, ठीक है, एग्ज़ाम टाइम में आपका गैस पेपर काम नहीं आएगा, यही काम आएगा जो आपने कॉपी में महत्वपूर्ण प्रश्न नोट किए हैं वही काम आएंगे। और हमेशा always positive and happy mind, हमेशा क्या होना चाहिए, अपने दिमाग को शांत रखना चाहिए और खुशी खुश रहना चाहिए, ठीक है। ये नहीं सोचना चाहिए उस मेरे फ्रेंड को ज़्यादा आता है मुझे कम आता है, ठीक है, तो ऐसा नहीं सोचना चाहिए, आप भी उससे आगे निकल सकते हो कंटिन्यूसली मेहनत करके। तो इस तरह से आप जो है बोर्ड एग्जाम में 95% से एबव marks ला सकते हो। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये छोटा सा वीडियो समझ में आया होगा। अगर अच्छा लगा हो तो शेयर कीजिए और चैनल पर अगर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, ठीक है। जय हिंद।